अपना लाइब डॉट नियूज को लाइब करें सब्सक्राइब करें साथ ही साथ बेल आइपन को जरूर दबाएं नमस्कार मैं हूँ मनन गोस्वामी और आप देख रहें अपना लाइब डॉट नियूज आज मैं आप लोग को बताने चलना हूँ लोग सभाचुनाव 2019 के प्रथम चरण 11 अपरेल को देश के सभी एक क्यांबे सीटों पर हुए मतदान के प्रतिशत के साथ राष्टिय सट्टा बजार का सर्वे रिपोर्ट आज देश ब्यापियों के देश वासियों ने लोगतंत्र के इस महापरव पर खुल कर अपने मतदिकार का प्रयोग किया इस महापरव को मतदाताओं ने हर्थो उलाज के साथ मनाया इस क्रम में सभी मतदान के इंद्रों पर अलग अलग मत प्रतिशत देखा गया है मतदान के इस लोगतंत्र के पावन पर्व को मतदान दिवस के रूप में मतदाता हर्थो उलाज के साथ अपने अपने अंदाज में खुसिया मना रहे थे वहीं दूसरी तरब सट्टा बाजार के बड़े ब्यापारी अपने अपने सर्वे में मस्गूल दिख रहे थे यह जानने की कुशिस की जा रहे थे कि जन्ता किस मतदान केंद्र पर किस उमिदवार के पक्ष में कितना मतदान किया मतदान किसे जिताकर संसत बनाकर संसत भवन दिल्ली भेजना चाह रही है देश के सभी मतदान केंद्रों पर हुए मतदान के प्रतिशत को 71 कर 60 बजार के ब्यापारी ने प्रथम चरण का आकड़ा भी जारी किया है इसके साथ ये प्रधान मंतरी के उमिदवार के लिए 60 बजार के भाव में भारी बदलाव देखने को मिला है जिसका रिपोर्ट मैं आप सब के सामने प्रस्तूत कर रहा हूँ दोस्तो इस रिपोर्ट को जानने से पहले अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें आपके द्वारा इस वीडियो को लाइक तथा सब्सक्राइब करने से बहुत ही फायदा आप जूड़े रहेंगे नीजों से यह सट्टा बजार हिंदुस्तानी की ही नहीं बलकि यह एक इंटरनेशनल सट्टा बजार है प्रतेक बिधान सभा तथा लोक सभा चुनाओं में सट्टा बजार की एक अलग भूमिका होती है सट्टा बजार अपने सर्वे रिपोर्ट के अनुसार सीटो के आंकडे यह उनके भाव लगाते हैं आज प्रतम चरण के सट्टा बजार के आंकडे यह भाव बहुत ही रोमांचक है इस बात का इतिहास गवा है कि सट्टा बजार जो अनुमान लगाते हैं परिणाम भी उसके इर्दगिर्ध ही होता है उदारन के तोर पर अगर सट्टा बजार ने डेर्ड़ सा सीट का अनुमान लगाया तो परिणाम भी 145 से 155 के बीच ही होते हैं परधान मंत्री के उमिदवार की भाव अगर माने तो सट्टा बजार जिस उमिदवार की सबसे कम भाव लगाती है उसके विजय होने की संभावना सबसे ज्यादा होती है सबसे पहले हम बात करते हैं कॉंग्रेस पार्टी की दोस्तो प्रथम चरण के मतदान में पूरे देश में कॉंग्रेस पार्टी को लगभग 22% मत मिलने की उमीद की जा रही है जिसका 60 भाव 60-65 रुपिया लगाया गया है यानि अगर आप 1 रुपिया लगाये हैं तो आपको 60-65 रुपिया मिलेंगे अगर राहुल गांधी प्रधान मंत्री बनते हैं तो 60 भाव 60 के अगले आंक्रे में पूरे देश में प्रथम चरण के कुल मतदान का 2.14% भोट महागठ बंदन सरकार को मिला है जिसका 60 भाव 50-55 रखा गया है यानि अगर देश में महागठ बंदन की सरकार बनती है तो जहां आप 1 रुपिया लगाये हैं वहाँ आपको 60 बाजार में 50-55 रुपिया मिलेंगे अब बात करते हैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के सरकार की तो भाजपा को प्रथम चरण के मतदान में कुल मतदान का 76.39% मतप्राथ हुए हैं जिसका 60 भाव मातर 3-5 पैसा रखा गया है 60 बाजार के अनुसार भाजपा का मतप्रतिसत इतना बढ़ जाना अपने आप में एक बहुत बड़ा आकड़ा है दोस्तों 60 बाजार का मानना है कि मोदी के इस आंदी में मानो राहुल की मातर बुंदा बांदी है ये सभी आकड़े 60 बाजार के हैं या उसका अपना नीजी सर्वे है इस पर हम कुछ बिशेश नहीं का सकते हैं हम तो इतना ही का सकते हैं कि अगर आप 60 बाजार में जाते हैं तो जो खिम भरा होता है तो आप इस मार्केट से दूर ही रहें हमारी सला तो यही रहेगी दोस्तों अगर आपको आज की प्रस्तूती अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें जो चैनल पे नए हैं उनसे आग रहा है चैनल को सब्सक्राइब करें मिलती हैं फिर कोई अगली खबर के साथ बने रहें अपना लाइब डॉट न्यूज के साथ नमस्कार धन्यवाद